कि गर्मी में थंड़ा थंड़ा गन्ने का जूस कि यह देखो रामनकर लोंडा धारवड बाइपास अनलावड पस से यह रोड जाता है गोवा को धारवड गोवा बेलगाम साथ किलोमेटर 60 किलोमेटर कंड़ मेरे गाव आए बेलगावी कि अगर्मी के मुश्म में एक नंबर गर्मी के मुश्म में एक नंबर कि यह देखो फिशिंग के लिए निकलें हमाच चार लोग हैं दो लोग अंगलर हैं एक रिजान भाई और मैं हम सिफ दोनों अंगलर हैं फिशिंग करेंगे बाकी दो गूमने के लिए आए हैं साज में देखो यह हमारे रॉट्स प्यूर देशी बैल गड़ी देखो चारा जा रहा हैं इसका दो लोग है जल्दी चलो मामा गड़ी तैम हो रहा है मैं ओक्या मारे गड़ी निकल गए अभी एक एचे रास्ते में से जा रहा है रोलर कोस्टर हो गया है वहां कि खब एक свое बाते हैं झाल कॵई में शथ्या है कि परिखेटल गड़ी पारावा कि पूस roof ग習 सา भार बाते हैं को जो, पाइब जो पाई, दो आपनाश की निदन दोड़ीड, जो बंड़ीट, दो खुआ, अधियने सेट, विदन जरूरी सेट, आपने थे जड़िए, रिदिफ भी माने को, जो चहले जीने, जो खुआ हो, इस दोपी टोड़ीजे पहला को, कर दोडीजी है, जोगातोर द ताकि स्टिक पर टेंशन नहीं आएगा चापारदार टेंशन ज़रूर ही है यह भी आम ने हमारे आंगलर रिच्वान मुल्ला भाई को बता आता मच्ची लगते हैं पहला काम पर जाले न यह बैल को लॉक खोल दीजिए ताकि स्टिक पर टेंशन नहीं आएगा तेंटर में आरे वह बरबरदी कराने के लिए रोग अच्छी लगते भाई निकालते हैं पहला बेल खोल दिया है ताकि आपको लाइन फशेगा नहीं पहुत आंगलर गलती करते हैं श्टिक से मच्ची उटाते हैं श्टिक पर आपके लोडाता है गुड साइज गुड साइज सही है बाई अबरेज है डिसेंट साइज अगड़ ऐसे है इसको कैसे घॉमा रहा है इसको होग सही तरह से लॉक हो गए इसको के लिए आप नए एंगलर है कुछ जानकरी जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम स्नेकरी फिशिंग टिप्स वीडियो डालते रहेंगे और हम मारे वीडियो में बताते रहें रहते हैं अक्सर स्नेकर फिशिंग टिप्स टेक्निक्स आपकी जानकरी के लिए और आपका भी कोई सवाल है कोई सजेशन है तो हमें कमेंट करके बताएगे यह हमारे दोस्त बेलकाम फिशिंग हंटर ग्रूप के अंगलर इस्वान मुलना हूँ है थैंक पॉर वाचिंग आई थी दिखती लाइक करना महुत बुलिए लाइक का बटन इचे है आप देख रहे हैं तो लाइक बटन फ्रेस करके जाहिए थैंक यू वीडियो इंजा कीजिए अपने दोस्तों में शेर कीजिए यह देखो आज हम आये हैं पार्टी प्लस फिशिंग एक सिनेकर मिस हो है और एक सिनेकर ह जोस्तों तैंक यू थैंक्स फॉर वचिंग जाएं झाल झाल